नमस्कार, अपन jharkhand देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं उर्वशी। और सबसे पहले बात करेंगे JPSC की। तो आपको बता दें कि JPSC की सातवीं से दसवीं JPSC की पीटी परीक्षा में गड़बड़ी पर राज्यपाल रमेश बैस ने पूरे मामले पर रिपोर्ट मांगी है। इस संबंध में राजभवन की ओर से JPSC सचिव को पत्र भेजा गया है। इसमें कहा गया है कि पीटी के मामले में गड़बड़ी की शिकायत मिली है, उसके सभी बिंदुओं पर लिखित जवाब दे। इस मामले को लेकर अभ्यर्थियों ने राजभवन को ज्ञापन सौंपा था। राजभवन ने गड़बड़ी की शिकायत और ज्ञापन की प्रति भी JPSC को भेजी है। और इस खबर पर अधिक अपडेट के साथ हमारे सहयोगी संदीप हमारे साथ लाइव चैट पर जुड़ गए हैं। संदीप, JPSC में जो विवाद चल रहा था और जो घपला हुआ था, कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों की जिंदगी के साथ खिलवाड़ हुआ है। अब तक क्या कुछ इस पूरे मामले पर विस्तृत जानकारी मिल पा रही है?
जी, सातवीं से दसवीं JPSC का जो पीटी का रिजल्ट हुआ था और रिजल्ट के बाद कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों के द्वारा इसमें धांधली का आरोप लगाया गया था और इसका जो शिकायत है महामहिम से भी की गई थी। हालाँकि महामहिम ने पहले भी एक बार जो JPSC के चेयरमैन थे उनको बुलाकर इस मामले पर बात की थी और जो आंसर शीट थी उसको सार्वजनिक करने की बात कही गई थी। हालाँकि उसके बाद जिस तरह से जो पचास उनचास ऐसे अभ्यर्थी जिनका ओएमआर सीट नहीं मिला उनको सफल घोषित करने के बाद भी JPSC ने अब असफल घोषित कर दिया है। तो कहीं ना कहीं जो कमियां हैं वह जरूर दिखने को मिल रही है। और कल इसको लेके राजभवन से एक पत्र JPSC के जो सचिव हैं उनको भी लिखा गया है कि जो शिकायत मिली है अभ्यर्थियों के द्वारा राजभवन को, यानी राज्यपाल को शिकायत की गई थी अभ्यर्थियों के द्वारा, उसकी एक कॉपी भी भेजी गई है उनको और उनसे जवाब तलब किया गया है कि आप जो भी शिकायत है उसको बिंदुवार तरीके से उसकी रिपोर्ट राजभवन में सौंपने की बात कही गई है।
जी।
हालाँकि जिस तरह से लगातार एक से डेढ़ महीने हो चले हैं और JPSC के जो अभ्यर्थी हैं वे आंदोलन कर रहे हैं, उनका सिर्फ एक ही डिमांड है कि इस परीक्षा को रद्द किया जाए और इसकी जांच सीबीआई से कराया जाए। हालाँकि जो अभ्यर्थियों का जो आरोप था पहले कि कई ऐसे परीक्षा केंद्र थे जहां पे क्रमशः जो विद्यार्थी थे एक रूम से सारे विद्यार्थी पास हुए, जो कहीं ना कहीं इस घपले की ओर एक संकेत दे रहा था, जिसके बाद अभ्यर्थियों ने इसकी जो ओएमआर सीट थी उसको सार्वजनिक करने की मांग JPSC से की थी, पर वो भी उस शुरुआती दौर पे नहीं किया गया था। और अब जब उनचास ऐसे छात्र जो JPSC का पीटी में पास हो गए थे उनकी ओएमआर सीट नहीं मिली, जिसके बाद उन छात्रों को उनचास ऐसे छात्र थे जिनको असफल घोषित किया गया था, जिसके बाद कहीं ना कहीं जो अभ्यर्थी हैं जिस जो असफल हुए थे वे अब JPSC पे और भी हावी होते नजर आ रहे हैं, क्योंकि उनका यह आरोप जो पहले था वह कहीं ना कहीं सत्य होता नजर आ रहा है।
जी।
यही वजह थी कि जिन छात्रों का ओएमआर सीट नहीं JPSC को मिला उन छात्रों को असफल घोषित किया गया है। हालांकि दूसरी तरफ यदि बात करें तो विपक्ष भी इस मुद्दे को लेकर शुरू से JPSC छात्रों के असफल छात्रों के साथ थी और लगातार उनके आंदोलन को भी साथ दे रही थी। और जिस तरह से उनका अब भी कहना है कि विधानसभा सत्र के दरमियान वे उन छात्रों के इस पूरे मुद्दे को सदन में रखेंगी और सदन में कह सकते हैं जोरदार तरीके से हंगामे भी होने के आसार इस बार देखने को मिल रहे हैं। जी
संदीप, इस पूरे मामले पर अभ्यर्थी जब राज्यपाल रमेश बैस के पास गए थे, राजभवन जाकर उन्होंने ज्ञापन सौंपा था, उनकी क्या प्रतिक्रिया रही, उन्होंने क्या कुछ आदेश दिया है, क्योंकि अब ये पूरा मामला हो सकता है कि हाई कोर्ट के समक्ष भी जाएगा।
जी, फिलहाल यदि बात करें तो JPSC जो असफल छात्र थे जो लगातार आंदोलन कर रहे थे कि कहीं ना कहीं इस JPSC में गड़बड़ी हुई है और इसी का वे विरोध कर रहे थे, चाहे JPSC घेराव का मामला हो या फिर राजभवन पहुंचकर जो अपनी जो मांग पत्र थी वह महामहिम को सौंपने की बात हो, क्योंकि महामहिम ने उन अभ्यर्थियों का जो मांग पत्र था उसको संज्ञान में लेते हुए JPSC के चेयरमैन को पहले ही बुलाया था और कहीं ना कहीं इन समस्याओं से अवगत कराया गया था। जो डिमांड थी उन सभी चीजों को भी JPSC चेयरमैन के सामने रखा गया था। आखिर उसके बाद कहीं ना कहीं जो कट ऑफ मार्क्स होते हैं वे भी बहुत दिनों तक रिजल्ट के बाद तक नहीं निकाला गया था और महामहिम ने आदेश दिया था कि क्यों ना जब छात्र चाह रहे हैं तो उन चीज को सार्वजनिक किया जाए, जिसके बाद कट ऑफ मार्क्स JPSC ने जारी किया था। उसके बावजूद भी जो अभ्यर्थी थे उनका साफ तौर पे आरोप था कि कई ऐसे छात्र थे जिनका कट ऑफ मार्क्स कई छात्रों का जिसमें कम मार्क्स है वे पास हो गए हैं, कई छात्र ऐसे हैं जिनका मार्क्स अधिक था पर वे असफल घोषित किए गए हैं। और जो तीन सेंटर थे जिले विभिन्न जिलों में, जहां पे एक रूम में ही जितने भी अभ्यर्थी शामिल हुए थे इस परीक्षा में वे क्रमशः पास किए गए थे। तो कहीं ना कहीं यह आरोप छात्रों का था कि उस जगह पे ही सबसे अधिक गड़बड़ी हुई है और कहीं ना कहीं इस सातवीं से दसवीं तक की जो JPSC परीक्षा है उसमें पूरी तरह से धांधली हुई है और इसी को लेके वे जो एग्जाम को रद्द करने की मांग कर रहे हैं, वहीं इसकी जांच सीबीआई से कराने की भी मांग कर रहे हैं। वहीं दूसरी ओर विपक्ष इसके साथ साथ जो JPSC के चेयरमैन है उनकी भी बर्खास्तगी की मांग मांग कर रहे हैं। हालांकि जो अब आदेश हुआ है राज्यपाल की तरफ से कि जो इनकी जो समस्या है उसकी भी लिस्ट कॉपी भेजी गई है JPSC सचिव को, उसके बाद जो बिंदुवार जवाब मांगा गया है JPSC से, तो देखना होगा कि क्या JPSC की ओर से अब किस तरह से जवाब राज्य भवन या राज्यपाल के पास दिया जाता है। जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया संदीप तमाम जानकारियों के लिए।